Hello and good morning all of you. Good morning दोस्त, कैसे हैं? स्वच्छ होंगे, अच्छे होंगे और उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बहुत पसंद आती होगी। तो चलिए आज हम Simple Interest का ये आपका तीसरा नंबर क्लास होने वाला है। इसमें आपको हम बताएंगे इंस्टॉलमेंट पर जितने भी सारे क्वेश्चन बनते हैं, ये क्वेश्चन इंस्टॉलमेंट अर्थात किस्त के बारे में। इंस्टॉलमेंट होता क्या है, जैसे आप कोई मार्केट से सामान खरीदते हैं, आपके पास अगर उस समय पूरा का पूरा पैसा उपलब्ध नहीं होता है, अवेलेबल नहीं होता है, तो आप उस पैसे को पाँच वर्षों में या फिर दस वर्षों में या सात वर्षों में चुकाने का क्या करते हैं, वादा करते हैं। और आप अपने जो है जहाँ से आप सामान की खरीदारी किए हैं उसको ऐसे बोलते हैं कि भाई हमें एक किस्त बना दो, हम इस पैसे को किस्त बाय किस्त क्या कर देंगे, चुका देंगे। तो ये किस्त बाय किस्त, यही क्वेश्चन आज हम पढ़ने वाले हैं। ये क्वेश्चन आपको एसएससी में बहुत पूछे जाते हैं और ये मेंस लेवल पर तो बहुत अच्छे से पूछे जाते हैं। कुछ कुछ छोटे मोटे क्वेश्चन जो बनते हैं ये रेलवे में ही पूछे जाते हैं। तो आज आपको बिल्कुल हम बताने वाले हैं बिल्कुल सही तरीके से, अच्छा कंसेप्ट, बहुत जहाँ पर ट्रिक काम करेगा वहाँ पर ट्रिक ही बताएंगे, लेकिन हम आपको फार्मूला बेस्ड बिल्कुल नहीं बताएंगे, आपका सारा कंसेप्ट दिमाग में उतार कर रखेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं उसका बेसिक। देखिए सबसे पहले बेसिक क्या है, क्वेश्चन समझिए। अगर मान के चलिए आप एक कोई गाड़ी खरीदें, ठीक है, और उस गाड़ी का वैल्यू जो है अगर मार्केट में ग्यारह हज़ार रुपया पाँच सौ है, सपोज मान लीजिए उस समय गाड़ी का जो वैल्यू था वह ग्यारह हज़ार कितना था, पाँच सौ रुपया। आजकल ग्यारह हज़ार पाँच सौ में तो मुन्ना का क्या आता है, एक खिलौना आता है, लेकिन हम बैग का बात कर रहे हैं, बट कोई बात नहीं, आपको क्वेश्चन पर ध्यान देना है, ठीक है। तो ये मूलधन आपका दिया हुआ है, एक तरह से ये मूलधन ही हुआ। उस समय जो है अगर आप ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपया दे देते हैं तो ये गाड़ी आपकी हो जाएगी। लेकिन अगर आप कहते हैं कि देखो भाई हम पूरा का पूरा पैसा नहीं चुका पाएंगे, एक काम करो हम तुमको किस्त बाय किस्त रुपया देंगे, तो तुम हमें किस्त में बताओ कि हमें कितना रुपया देना पड़ेगा। तो दुकानदार साहब ने ये कहा कि चलो भाई ठीक है, हम तुमको दस रुपये इंटरेस्ट पर दे रहे हैं, हम तुमको दस रुपये इंटरेस्ट पर दे रहे हैं और आपको जो चुकाना है चार किस्त में चुकाना है। कितना किस्त में चुकाना है, चार किस्त में। तो यहाँ पर समय आपको दे दिया चार वर्ष, ठीक है। तो आपके लिए प्रत्येक किस्त कितना कितना चुकाना पड़ेगा वही देखना है। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि टोटल आपको चुकाना पड़ेगा कितना। अगर आप सारा अगर एक ही बार में दे देते हैं तो कितना चुकाना पड़ेगा, तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ का दस परसेंट के रेट से चार वर्ष में कितना चुका लीजिए, तो इसको गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच चौका बीस का जीरो हासिल दो, ग्यारह चौक चौवालीस दो कितना हो जाएगा छियालीस। अर्थात आपको छियालीस सौ रुपया अधिक पे करना पड़ेगा। तो टोटल जो आपको यहाँ से पे करना पड़ेगा डबल जीरो ग्यारह के एक हासिल एक पंद्रह एक सोलह, माने सोलह हजार एक सौ रुपया जो है आपको क्या करना होगा, टोटल पे कर देना होगा अगर आप उसी समय ले लेते हैं तब। लेकिन आप बोलते हैं कि नहीं भाई हम तो चार किस्त में चुकाने वाले हैं, तो आपको इतना पैसा एक बार में पेड करना होता है, लेकिन आप जब किस्त में चुकाएंगे तो किस तरीके से चुकाएंगे, तो इस पर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहली बात देखिए, अगर चार किस्त है, सपोज मान लीजिए ये पहला किस्त है, फर्स्ट किस्त, ये सेकेंड है सौ रुपया का, ये थर्ड है सौ रुपया का, और ये लास्ट किस्त है। अगर आप सौ रुपया दे देते हैं तो ये गाड़ी आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो आप अगर देखते हैं तो अगर मान के चलिए अगर आप ये किस्त चुकाते हैं, ये फर्स्ट वर्ष का किस्त है, ये सेकेंड वर्क है और ये थर्ड का है। बात को ज़रा ध्यान से समझिएगा। तो जब आप ये किस्त चुकाएंगे तब जाके ये आप जो भी सामान मार्केट से खरीदे हैं आपकी होगी। लेकिन जब आप ये किस्त चुका रहे हैं, ये किस्त चुका रहे हैं, ये किस्त चुका रहे हैं, उसका मतलब ये हुआ कि अभी भी उसका कुछ पार्ट जो है आपका नहीं हुआ है, ठीक है। तो बात समझिए, तो अगर इस ये राशि आप अगर चुकाते हैं लास्ट में तो उस पर अगर दस रुपये इंटरेस्ट है तो आपको तो उस पर ब्याज नहीं देना पड़ेगा, सौ का सौ चुका दीजिएगा लास्ट में। लेकिन अगर आप ये राशि चुकाते हैं, ये राशि, तो यहाँ से यहाँ तक आने में आपको एक वर्ष का ब्याज देना होगा। बात समझ रहे हैं? तो एक वर्ष का ब्याज देना होगा तो यहाँ से आपको दस रुपया देना होगा, बात समझिए। फिर यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए दो वर्ष का ब्याज देना होगा, तो कितना देना होगा, दस गुने दो माने बीस रुपया यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा then मिल रहा है। सेम कंडीशन अगर यहाँ पर अगर सौ रुपया पेड कर रहे हैं तो यहाँ पर पहुँचने के लिए आपको तीन वर्ष में तीस रुपया आपको एक्स्ट्रा जा रहा है दस परसेंट के रेट से। तो टोटल आप देख रहे हैं तो कितना हो गया, पचास साठ, साठ रुपया आपको एक्स्ट्रा जो हो रहा है हो रहा है। तो ये कैसे हो रहा है, क्या ये आप पेड कर रहे हैं? जी नहीं, ये आपके रुपया का इतना जो है ये दुकानदार आपका ब्याज भर रहा है, एक तरह से आप ऐसे समझ सकते हैं। तो टोटल आपने चुकाया कितना, एक दो तीन चार, तो यहाँ से चार सौ, ये चार सौ साठ, कितना चुकाया, 460। तो ये 460 रुपया जो होगा ये वैल्यू होगा किसके बराबर, 16,100 के बराबर। ठीक है, 16,100 के बराबर क्या हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा। लेकिन आप तो बोलते हैं कि भाई हम क्या करेंगे, बराबर बराबर किस्त चुकाने वाले हैं, तो बराबर बराबर किस्त आप कितना कमाने हैं, 100 का। तो यहाँ से कर लीजिए 100 का वैल्यू निकालिए, तो कितना हो जाएगा, निकल के आएगा छियालीस तिया एक सौ बीस, कितना होता है, हम्म ठीक है दोस्त। तो ये क्या करेंगे, यहाँ से हम निकालेंगे 100% का वैल्यू, 100 का वैल्यू, क्योंकि ये बराबर बराबर किस्त आपको चुकाना है। कैलकुलेशन को आसान करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको हम काट लेते हैं कितना से, 23 से। तो 23 गुना कितना हो जाएगा, 46, 20 का वैल्यू यहाँ से निकालिए और 23 से काट लेंगे तो ये कितना आ जाएगा, 700। कैलकुलेशन को आसान करने के लिए किए। फिर ये यहाँ से हम 100 का वैल्यू निकालेंगे तो इसका ये कितना गुना है, 5 गुना, तो इसका भी यहाँ से कितना गुना कर देंगे, 5 गुना, तो कितना हो जाएगा, 3500। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आप पैंतीस पैंतीस सौ रुपया चार किस्त में भुगतान करते हैं तो आपकी ये 11,500 की जो राशि है जो बन के कितना हो रहा था, 16,100 रुपया आपको उसी समय देना था जिस समय आप गाड़ी खरीद रहे थे, ऐसे समझिए। लेकिन अब आप पैंतीस पैंतीस सौ चार किस्त में अगर देते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, ये बैक आपकी हो जाएगी। अब देखिए यहाँ से एक बात समझना है आपको, इससे फायदा है या नुकसान है। Installment में रुपया देने से एक तरह से आपको फायदा है। देखिए अगर आप पैंतीस पैंतीस सौ रुपया दे रहे हैं सपोज that, तो चार किस्त भरे होंगे तो चार से मल्टीप्लाई कीजिए, तो आपने कितना दिया, 3500 का 140, आपने सिर्फ 14,000 रुपया चुकाना है। लेकिन आप चुकाना था कितना, 16,100 रुपया चुकाना था। जरा सही समझिएगा, आपको चुकाना था 11,500 का सामान था, 10% के रेट से 4 वर्ष में आपको भुगतान करना था, तो आपको 16,100 रुपया चुकाना था। लेकिन आपने पैंतीस पैंतीस सौ का किस्त चुकाया है तो टोटल कितना चुकाया है, 14,000 रुपया चुकाया है। तो इस दोनों का डिफरेंस कितना आया, 2100 रुपया का। कितना का डिफरेंस आया, तो ये 2100 रुपये का डिफरेंस जो आया ये क्यों आया, ये आपको फायदा है। तो देखिए ये आपको क्या, जब आप उसने 100 रुपया जब आप प्रथम किस्त चुका दिए होंगे तो भाई ऐसा नहीं ना होता है कि हम किसी से अगर रुपया लिए हैं तो सिर्फ वही हमसे क्या करेगा, इंटरेस्ट वसूलेगा, ये तो नहीं होता है। भाई हम भी किसी को अगर दिए हैं, समय से पूर्व चुका दिए हैं, तो मेरा भी उस पर क्या बनता है, अधिकार बनता है, राइट्स बनता है कि उससे भी हम क्या करें, इंटरेस्ट को वसूलें। बस वही फंडा है।
अगर सौ रुपया आपने तीन वर्ष पहले, एक दो तीन, तीन वर्ष पहले चुका दिया है, तो इस सौ रुपया पर आप इंटरेस्ट छोड़ देंगे कि लेंगे? लेंगे। भाई हमारे जैसा जाहिल आदमी रहेगा तो हम तो जरूर ले लेंगे। क्यों नहीं लेंगे भाई? क्योंकि अगर तुम ले रहे हो इंटरेस्ट तो मेरा भी तो इंटरेस्ट बनता है। तो हम इस सौ रुपया पर जो लिए हैं तीस रुपया इंटरेस्ट, ये इंटरेस्ट हमको कौन पे किया है? ये मालिक पे किया है। इसीलिए आज ये हमको क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है। बात समझ रहे हैं? तो इसीलिए आपको आज चौदह हज़ार रुपया ही चुकाना पड़ रहा है, जबकि आपको चुकाना था सोलह हज़ार एक सौ रुपया। तो ये हुआ पूरा एक कंसेप्ट हुआ कि Installment के क्वेश्चन को हम बनाते कैसे हैं। इसी तरीके से बनाएंगे। जब हम इस पर क्वेश्चन करेंगे तो आपको और अच्छा से समझ में आएगा। तो चलिए, अगर आप ये समझ गए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम आपको फिर दिखाते हैं इस पर जो आधारित जितने भी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। जब हम क्वेश्चन करेंगे, दस पंद्रह क्वेश्चन करेंगे, एकदम आपको प्रैक्टिस करवा देंगे इसी वीडियो में, तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है। फिर हमें उम्मीद है और हमें आपको बिल्कुल हम गारंटी देते हैं कि इस किस्त से संबंधित Installment पर अगर कोई भी बेस क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है तो एग्जाम में आप एक भी छोड़ के नहीं आएंगे। तो चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्त, आपको स्क्रीन पर क्वेश्चन पर स्क्रीन पर जो क्वेश्चन दिख रहा है सोल्व कीजिए। आ देखिए हम कितना आसान के साथ क्वेश्चन बनाते हैं। एक क्वेश्चन बताते हैं, आप सेकंड थर्ड फोर्थ क्वेश्चन आप खुद से करने का प्रयास कीजिएगा। चलिए करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए भाई, सबसे पहले इंग्लिश वाले भैया देखेंगे। What annual installment will discharge a debt of ten thousand seven hundred fifty rupee in four years at the rate of five percent per annum interest. कहा गया है कि दस हज़ार सात सौ पचास रुपया पाँच परसेंट साधारण ब्याज की दर से अगर चार वर्षों में दस हज़ार पाँच सौ सात रुपया का राशि दे है, दे का मतलब ये हुआ कि चुकाना है, ठीक है। तो आपको बताना है कि वार्षिक किस्त जो है कितनी होगी, आपको ये बताना है। देखिए सबसे पहले बात, आपको राशि दे कितना है, दस हज़ार सात सौ पचास रुपया। चार वर्ष के बाद आपको इतना राशि दे है, लेकिन हम चाहते हैं कि इस चीज़ को हम क्या करें, एक Installment में पेड करें, वर्ष वर्ष चार वर्ष हम लेंगे। तो हमने मान लिया कि भाई समझो कि अगर एक Installment हम सौ रुपया का रखते हैं तो दूसरा Installment सौ रुपया, तीसरा Installment सौ रुपया और चौथा Installment सौ सौ रुपया। तो ये चार Installment हम क्या कर लिए, बराबर बराबर कर लिए, ठीक है। अगर आप समझेंगे ये लास्ट Installment है, अगर इस लास्ट Installment में देखते हैं तो अगर हम सौ रुपया चुका देते हैं तो मेरा कर्जा पूरा खत्म, जो भी सामान है अब वो मेरा हो जाएगा। समझ रहे हैं बात? तो इस पर हमें कोई इंटरेस्ट नहीं देना होगा। इन नंबर इस पर इंटरेस्ट कितना होगा, जीरो रुपया। बात समझिए। लेकिन यहाँ से यहाँ आने के लिए इस पर हमने एक साल का इंटरेस्ट हमसे क्या हुआ, वसूला होगा। तो यहाँ से इंटरेस्ट कितना है, पाँच रुपया, पाँच परसेंट पर एनम दिया गया इंटरेस्ट, माने रेट का वैल्यू। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, पाँच रुपया आ जाएगा एक्स्ट्रा।
यहाँ से एक वर्ष के लिए, फिर यहाँ से कितना वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए, तो कितना हो जाएगा दस रुपया, और यहाँ से तीन वर्ष के लिए तो कितना आ जाएगा पंद्रह रुपया। तो टोटल कितना हमको दे है चार वर्ष बाद, अगर देखिए आप, अगर सौ सौ रुपया की राशि थी तो हमने टोटल कितना अगर हमको देना पड़ेगा, तो चार सौ इधर हो गया, अधर से हो गया तीस, माने चार सौ तीस रुपया आपको टोटल चुकाना होगा। आ, इसी का वैल्यू क्वेश्चन में दिया गया है दस हजार सात सौ पचास रुपया। बात समझ रहे हैं? तो हमको निकालना क्या है, प्रत्येक Installment हमें कितना कितना पे करना है, तो सौ का वैल्यू निकालना है। तो सौ का वैल्यू निकालने के लिए आप क्या करेंगे, आप ये देखिए इसका कितना गुना, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, इसको देखते हैं तो ये पच्चीस गुना होता है। देखिए हमने ये जल्दी कैसे किया, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस को चालीस से मल्टीप्लाई करेंगे एक हज़ार, अब पच्चीस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे पचहत्तर, तो एक हज़ार पचहत्तर। कैलकुलेशन फास्ट करना है, कैलकुलेशन ऐसे ही करते हैं एग्जाम हॉल में, जब भी आप कैलकुलेशन करेंगे तो काटेंगे नहीं, आप क्या कीजिए उसको कैलकुलेट कीजिए, आसान आसान आपको क्या करना है, डिजिट खोजना है इसके नज़दीक का और फिर कैलकुलेट करना है। तो इसका ये पच्चीस गुना है तो इसका ये क्या होगा, पच्चीस गुना कितना हो जाएगा पच्चीस सौ, और यही हुआ हमारा क्वेश्चन का आंसर। कितना आसान था, तो बस छोटा सा कंसेप्ट हमने एक दस मिनट आपको लेक्चर दिया, उस पर आपने कितना सेकेंड का क्वेश्चन नहीं है, आप ऐसे ही क्वेश्चन करेंगे। चलिए फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकेंड की तरफ। देखिए दोस्त, आपको नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बोर्ड पर दिखता होगा, क्वेश्चन हम पढ़ देते हैं। क्वेश्चन कहा गया है बत्तीस हज़ार चार सौ रुपया छः साल के बाद देने हैं। कितना रुपया देना है, बत्तीस हज़ार कितना रुपया, छः सौ रुपया देना है। और ये चार वर्ष में आपको क्या करना है, देना है। ये रुपया आपका देय है, ये रुपया हम अगर चुका देंगे तब जाके कोई सामान मेरा हो जाएगा, कहने का सो अर्थ हुआ। और इसमें ये कहा गया है कि छः बराबर किस्तों में चुकाना है, सॉरी छः है, ठीक है, छः बराबर किस्तों में चुकाना है। तो प्रत्येक किस्त कितनी होगी अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है आठ परसेंट, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया गया है आठ परसेंट, मैंने आर का वैल्यू दिया गया है आठ परसेंट। सिंपल ही बात है। देखिए अगर छः किस्त होगा तो हम छः किस्त बराबर बराबर मान लिए कितना कितना का है, सौ सौ का है, कितना कितना का है, एक एक सौ का छः किस्त हमने चुकाया, प्रत्येक किस्त बराबर बराबर। लेकिन आप अच्छी तरह से समझते हैं अगर ये लास्ट किस्त है तो इस पर हमको जो ब्याज चुकाना होगा जीरो रुपया, एक भी रुपया भी नहीं। लेकिन इस पर एक वर्ष का ब्याज लग जाएगा तो आठ रुपया, इस पर दो वर्ष का लगेगा, भाई सौ का आठ परसेंट कितना होता है आठ रुपया। तो एक वर्ष के लिए आठ रुपया, दो वर्ष के लिए सोलह, तीन वर्ष के लिए चौबीस, चार वर्ष के लिए बत्तीस और पाँच वर्ष के लिए चालीस। देखिए तो ये हुआ पहला किस्त, सेकेंड किस्त, थर्ड किस्त, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, छठा किस्त हमने क्या कर दिया, पूरा चुका दिया। तो ऐसे काउंट हमने नहीं किया, पहला किस्त हमने ये चुकाया होगा तो इसमें पाँचे वर्ष का न लगा होगा हमको इंटरेस्ट, इसीलिए पाँच वर्ष का चालीस रुपया। बात समझ गए। चलिए अब सबको जोड़िए, तो आप जोड़ेंगे तो छः सौ तो इधर हो गया, और इधर अगर आप जोड़ते हैं तो देखिए जोड़ने का तरीका हम कैसे करते हैं, इस दोनों को साथ में जोड़ेंगे चालीस हो गया, चालीस हो गया यहाँ से, चालीस यहाँ से तो अस्सी हो गया, और चालीस यहाँ से हो गया तो एक सौ बीस हो गया। जोड़ने का ये तरीका हुआ। तो टोटल कितना हो गया सात सौ बीस। सात सौ बीस का वैल्यू आपको क्वेश्चन में दिया गया कितना, बत्तीस हज़ार छः सौ रुपया। अगर एक जीरो से आप एक जीरो काट भी देते हैं तो ये इसका कितना गुना है, यहाँ से देख सकते हैं। अगर आपको पता नहीं चल रहा है फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से क्या कर लीजिए आप अट्ठारह से भाग कीजिए, अठारह चौक बहत्तर, अठारह से इधर भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा ये अठारह, तो यहाँ से कितना बच जाएगा ये बत्तीस हज़ार छः सौ एक पर चार सौ है जी, बत्तीस हज़ार चार सौ है, कितना है बत्तीस हज़ार चार सौ, ठीक है, या ठीक कर लीजिएगा, ये बत्तीस हज़ार चार सौ है, क्वेश्चन में देख लीजिए। तो यहाँ से अठारह से भाग कर दिए, फिर अठारह का अठारह, अठारह अठारह सौ चौवालीस, तो यहाँ से कितना आ गया अट्ठारह सौ, कितना आ गया अट्ठारह सौ, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं हमको निकालना है सौ का वैल्यू, तो सौ का वैल्यू कैसे आएगा, इस पर डबल जीरो पुट कर देते हैं तो इस पर भी डबल जीरो पुट कर देते हैं, और चार से इधर भाग करते हैं तो चार से इधर भी भाग कर देते हैं, तो कितना हो जाएगा चार चौका सोलह, चार पाँच छः बीस, कितना हो गया पैंतालीस सौ रुपया। तो कैलकुलेशन आपको इस तरीके से करना है। बात समझ गए होंगे, क्वेश्चन में एरर था, यहाँ पर हम गलत लिख दिए थे, चार सौ होगा, ठीक है, छः सौ नहीं। बात समझ गए, बहुत अच्छा कंसेप्ट है, बहुत छोटा सा कंसेप्ट है, बहुत कम समय में ये क्वेश्चन सोल्व हो जाता है एग्जामिनेशन में। आ, इस पर बेस तो कितने स्टूडेंट्स जो हैं आपको फार्मूला रखते हैं, लेकिन फार्मूला आपको नहीं यूज करना है, छोटा सा कंसेप्ट है। अभी हम इतना लिख रहे हैं लेकिन आपको इतना लिखने की भी जरूरत नहीं है। जब आप समझते हैं छः वर्ष में दे है तो बस आप ये निकालिए और यहाँ से जोड़ के डायरेक्ट वैल्यू आप निकाल सकते हैं, जो हम अगले क्वेश्चन आपको करके दिखाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहा गया आपको कि 12% साधारण ब्याज की दर से पाँच वर्ष में तिरानवे सौ रुपया राशि दे है तो प्रत्येक वार्षिक किस्त क्या होगा। देखिए अभी हम एक ही टाइप के क्वेश्चन करवा रहे हैं, इसमें टोटल तीन चार टाइप बनता है, तो आपको हम सारा क्वेश्चन करवाएंगे, मेरे साथ आप बने रहिए। हाँ, अगर आपने अभी तक कोई वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर लीजिए, और जो कैंडिडेट्स अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि आपको इस तरह के क्वेश्चन, इस तरह के वीडियो आपको रेगुलर जो है प्रोवाइड होता रहेगा। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या कहा गया देख लीजिए, रेट दिया गया है बारह परसेंट, रेट क्या दिया गया है बारह परसेंट दिया गया है, और ये पाँच वर्ष में तिरानवे सौ रुपया का चुकाना है। तो टाइम दिया गया आपको कितना पाँच वर्ष, और देय कितना है तो तिरानवे सौ रुपया देय है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को करने का प्रयास करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, सबसे पहली बात यहाँ से ये देखिए, अगर बारह परसेंट देय है तो आप अगर यहाँ से देखते हैं तो अगर हम पहला किस्त अगर सौ का मानते हैं तो ये भी कितना हो जाएगा सौ का, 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 सही है। अब यहाँ पर ये देखना है कि अगर इस पे जो है क्या होगा, एक भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा, लेकिन यहाँ से बारह, यहाँ से जीरो इंटरेस्ट, यहाँ से बारह इंटरेस्ट, यहाँ से दो वर्ष के लिए चौबीस, तीन वर्ष के लिए छत्तीस, यहाँ से चार वर्ष के लिए अड़तालीस। ठीक है, तो आपने टोटल कितना चुका दिया, देखिए अट्ठा अड़तालीस को बारह को जोड़ेंगे साठ, इस दोनों को जोड़ेंगे साठ, तो एक सौ बीस रुपया इधर हो गया, अब पाँच सौ इधर है तो कितना हो गया छः सौ बीस। ठीक है जी, छः सौ बीस। इस छः सौ बीस का वैल्यू क्वेश्चन में दिया गया है नौ हज़ार तीन सौ रुपया। तो यहाँ से निकाल लीजिए किसका, जीरो से जीरो कट गया, निकालेंगे तो इकतीस दूना बासठ, इकतीस तिया तिरानवे, तो दो का वैल्यू है पंद्रह के बराबर, तो आपको निकालना है सौ का वैल्यू, इसका ये है पचास गुना, तो आपको इसका भी क्या करना है पचास गुना, तो कितना हो गया पंद्रह सौ। देखिए कितना कम समय में क्वेश्चन बन जा रहा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पर दिखता है ये कुछ अलग टाइप का है, लेकिन वही बेस पर बन जाएगा, इसी कंसेप्ट बनेगा, लेकिन क्वेश्चन में थोड़ा हम रिमूव कर दिए हैं। देखिए क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, the annual payment of rupee nine hundred in five year at rate कितना है fifteen percent per annum, simple interest will discharge a debt for what amount. कहने का ये अर्थ है कि नौ सौ रुपया जो है प्रत्येक वार्षिक किस्त हम चुकाते हैं। यहाँ पर आपको प्रत्येक Installment कितना आप दे रहे हैं ये दिया गया, तो प्रत्येक Installment दिया गया है नौ नौ सौ रुपया, और ये आप चुकाते हैं पाँच वर्ष तक। कितना तक? पाँच वर्ष तक। तो यही क्वेश्चन में कहा गया है कि टोटल देय धन कितना होगा आपको ये बताना है। इस बार क्वेश्चन उल्टा पूछा हुआ है। तो देखिए सबसे पहले हिंदी वाले भाई देखेंगे, यहाँ पर दस परसेंट की जगह आप पंद्रह परसेंट कर लेंगे। इंग्लिश में पंद्रह परसेंट है और हिंदी में दस परसेंट टैप हो गया है, तो आप पंद्रह परसेंट कर लेंगे। तो सबसे पहले आप देखिए, अगर हम प्रत्येक किस्त अगर सौ सौ मानते हैं, ज़रा ध्यान से देखिएगा कितना मानते हैं, सौ सौ मानते हैं, और हमको चुकाना है पाँच वर्ष में, तो पाँच किस्त बनेगा। यहाँ से नंबर ऑफ Installment कितना बन जाएगा पाँच। तो लास्ट Installment पर आपको जीरो रुपया चुकाना है, इस पर एक वर्ष का इंटरेस्ट चुकाना है, इस पर दो वर्ष का, इस पर तीन वर्ष का, इस पर चार वर्ष का। टोटल आपको कितना रुपया देय है जब एक सौ रुपया Installment है तो, तो यहाँ से जोड़ लीजिए, इस दोनों को जोड़ेंगे साठ, साठ एक सौ बीस, यहाँ से हो गया एक सौ पचास और यहाँ से पाँच सौ, तो छः सौ पचास का वैल्यू आपको निकालना है। क्वेश्चन में दिया क्या है तो आपको सौ का वैल्यू दिया गया है, सौ का वैल्यू कितना दिया गया है नौ सौ रुपया, तो इसका ये नौ गुना है तो इसको भी क्या कर देना है नौ गुना कर देना है। ना छः का चौवन, चौवन सौ रुपया यहाँ से आ गया और ये यहाँ से कितना आ जाएगा चार सौ, तो कितना हो जाएगा चौवन चार अंठावन सौ।
साढ़े अंठावन सौ, साढ़े चार सौ, हाँ साढ़े अंठावन सौ रुपया आ जाएगा, ठीक है। तो टोटल आपको जो चुकाना पड़ेगा अमाउंट डे कितना होगा, साढ़े अंठावन सौ रुपया। यहाँ पर क्वेश्चन उल्टा पूछ लिया था, हो सकता है एग्जाम में ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ जाते हैं। कभी आपको क्या देगा, टोटल देय राशि देगा, तो कभी आपको प्रत्येक Installment का अमाउंट दिया रहेगा। बस आपको क्वेश्चन को पकड़ कर ये तय कर लेना है कि हमें दिया क्या है, हमें निकालना क्या है। अगर ये आप जान लेते हैं तो क्वेश्चन बनाना बहुत आसान है। क्वेश्चन को बनाने से ज़्यादा ये महत्वपूर्ण होता है कि क्वेश्चन की लैंग्वेज को आप अच्छी तरह से पहले जान लें। चलिए इसी तरह से चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए दोस्त, अब कंसेप्ट को हम चेंज कर रहे हैं और ये नया कंसेप्ट है, नया कंसेप्ट इसी कंसेप्ट में बनेगा, लेकिन नए तरीके से क्वेश्चन आपके सामने दिखेगा। सबसे पहले आप देखिए क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, आप क्या कीजिए, पहले वीडियो को पॉज कीजिए, बनाने का खुद से प्रयास कीजिए। अगर आपसे बन जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर से वीडियो देखिए। यहाँ से देखिए क्या कर रहा है, एक computer is sold either for nineteen thousand two hundred rupee, माने एक कंप्यूटर जो है, देखिए हिंदी में गलत टाइप हुआ है, इंग्लिश को लेकर हम चलते हैं, उन्नीस हज़ार दो सौ रुपया। कितना दिया गया, उन्नीस हज़ार दो सौ रुपया। जरा सही से समझिएगा क्वेश्चन, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है भाई। और इसमें से अड़तालीस सौ रुपया जो है वह क्या कर देता है, कैश डन पेमेंट करता है। भाई आप सामान खरीदने के लिए जाते हो, अगर जितना का सामान है आप Installment में अगर खरीदते हो तो आप क्या करते हो, ठीक है भाई, अगर पचास हज़ार का सामान है तो दस हज़ार रुपया हम देना चाहते हैं अभी कभी, से चालीस हज़ार का आप क्या कर दीजिए, Installment बना दीजिए। सेम क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, अड़तालीस सौ रुपया उसने क्या कर दिया, तो कैश डन पेमेंट कर दिया। तो अड़तालीस सौ रुपया अगर कैश डन पेमेंट कर देगा तो किस्त कितना का बनेगा, चौदह हज़ार चार सौ रुपया का क्या बन जाएगा, Installment बना के देगा दुकानदार। बात समझ रहे हैं। चलिए, और ये आपको रेट दिया गया है बारह परसेंट पर एनम, माने एक वर्ष के लिए बारह परसेंट लगेगा। लेकिन क्वेश्चन में कहा गया है कि आपको प्रत्येक किस्त जो निकालनी है वह मासिक निकालनी है। क्या निकालना है, मासिक। तो बस क्वेश्चन को यहीं से पकड़ना था। तो सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि अगर रेट दिया गया आपको बारह परसेंट दिया गया है, पर एनम दिया गया है, तो एक महीना का कितना होगा रेट, तो एक महीना का एक परसेंट होगा। अरे भाई बारह महीना में बारह परसेंट है तो एक महीना में एक ही परसेंट हम चुकाएंगे ना, तो एक महीना के लिए कितना हो जाएगा इंटरेस्ट, एक परसेंट। बात समझ रहे हैं। तो हमको अगर यहाँ पर कितना में चुकाना है, कितना Installment बन रहा है, तो Installment इसमें दिया गया है कि पांच Installment समान समान चुकाना है। तो अगर हम पांच Installment चुकाएंगे तो पांच इंस्टॉलमेंट Installment को मिलाकर हमें टोटल कितना रुपया सबसे पहले चुकाना होगा, सबसे पहले हम ये निकालेंगे। तो चौदह हज़ार चार सौ रुपया का एक परसेंट के दर से पांच Installment चुकाना है, तो टोटल कितना चुकाएंगे, यहाँ से देख लीजिए। यहाँ से पाँच चौका बीस का जीरो हासिल दो और सत मैं सात सौ बीस रुपया हमको चुकाना पड़ेगा।
कितना? सात सौ बीस रुपया इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो टोटल कितना दे होगा, इसमें जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ से बीस, सात ग्यारह कहाँ हासिल एक पंद्रह, यहाँ से होगा चौदह एक पंद्रह, माने पंद्रह हजार एक सौ बीस रुपया आपको टोटल देना है। ठीक है, पांचवा Installment जाके तब खत्म हो जाएगा। अगर आप अभी के अभी वर्तमान में अगर आप पंद्रह हजार एक सौ रुपया अगर चुका दे रहे हैं तो ये आपकी हो जाएगी, या नहीं तो ये Installment में आपको देना पड़ेगा। अब देखिए आपने पांच Installment पेड किया है तो फर्स्ट Installment मान लीजिए एक सौ का, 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 तो पांच Installment हो गया। और एक एक परसेंट आप चुका रहे हैं, कितना चुका रहे हैं? एक एक परसेंट। तो यहाँ से तो जीरो, यहाँ से एक, यहाँ से दो, यहाँ से तीन और यहाँ से चार, तो चार तीन सात और तीन कितना हो गया दस, इधर कितना है पाँच सौ, तो पाँच सौ दस, तो पाँच सौ दस का वैल्यू क्वेश्चन में दिया है, अभी निकाले, कितना निकाले हैं पंद्रह हजार एक सौ बीस रुपया।
पंद्रह एक सौ बीस।
तो जीरो से जीरो कैंसिल, हमको प्रत्येक Installment निकालना है सौ का वैल्यू। तो सबसे पहले इसको काट लीजिए, आसान हो जाएगा। अगर तीन से काटते हैं सत्रह तिया इक्यावन, तीन पंचे पंद्रह, तीन चौका बारह, पाँच सौ चार, सत्रह का वैल्यू आया। तो हमको सौ का वैल्यू निकालना है, तो सौ का वैल्यू कितना हो जाएगा पाँच सौ चार बटा सत्रह और गुने सौ। यहाँ से आप सोल्व कर लीजिएगा, सत्रह तिया इक्यावन नहीं लग के सत्रह दूना कितना लग जाएगा चौंतीस, यहाँ से सोलह बचेगा जी सोलह, और यहाँ से चार, फिर कितना हो जाएगा सत्रह नौ में एक सौ तिरपन, तो सत्रह नौ में एक सौ तिरपन हो गया, कितना बच गया यहाँ से एक और यहाँ से भी एक, कितना हो गया सत्रह पंचे पचास, सत्रह एक सौ दो है ना, तो यहाँ से बच गया आठ जीरो, सत्रह चौका कितना हो गया अड़सठ।
सात सौ ग्यारह।
तो माने इतना के आसपास। ऑप्शन देखिए कहाँ मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर कितना है, आप ऑप्शन नंबर देख रहे हैं दो, ठीक है। देखिए ऐसे ऐसे क्वेश्चन में आप बोलेंगे कैलकुलेशन करने की जरूरत है। देखिए जिस प्रकार से ऑप्शन दिया है कैलकुलेशन आप नहीं कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से डिजिटल सम लगाएंगे नहीं, यहाँ से आपको क्या कैलकुलेशन करना ही होगा, क्योंकि डिजिटल सम यहाँ से क्या आ रहा है नौ आ रहा है, तब डिजिटल यानी डिजिटल सम जो है हम नहीं लगा पाएंगे। बात समझ रहे हैं? तो यहाँ से आपको कैलकुलेशन निकालना ही होगा, माने two thousand nine hundred sixty five rupee प्रत्येक Installment बन जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप टिक कर लीजिए, ठीक है। अगर आप समझ रहे हैं तो वीडियो को भी लाइक कीजिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इसी टाइप की ओर। देखिए दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ सेम इसी टाइप का क्वेश्चन है। कहा गया पाँच सौ रुपया नगद या डेढ़ सौ रुपया नगद भुगतान के साथ पाँच किस्त बताना है। तो आर्टिकल का जो कितना बचा गया भाई पाँच सौ में, तो पाँच सौ में से आपने क्या किया डेढ़ सौ रुपया तो आपने तभी चुका दिया, तो आपको अब कितना चुकाना है साढ़े तीन सौ रुपया। कितना चुकाना है साढ़े तीन सौ रुपया। क्वेश्चन यदि ब्याज जो है अठारह प्रतिशत वार्षिक दर से लिया जाता है तो मासिक किस्त निकालिए। अठारह परसेंट है तो अगर ये माने आर का वैल्यू अगर अठारह परसेंट है एक वर्ष में, तो एक महीना में कितना हो जाएगा डेढ़ परसेंट।
पॉइंट फाइव।
एक महीना में कितना हो जाएगा? डेढ़ परसेंट हो जाएगा। और चुकाना है आपको पाँच किस्त में। कितना किस्त में? पाँच किस्त में चुकाना है। देखिए तो सबसे पहले आप ये देखिए कि साढ़े तीन सौ रुपया जो है अगर हम अभी देते हैं तो ये सामान आपकी हो जाएगी, लेकिन आप बोलते हैं कि हमें Installment में देना है, तो आप Installment आपको देना कितना होगा, सबसे पहले तो ये निकालना होगा। तो साढ़े तीन सौ रुपया का डेढ़ परसेंट के रेट से कितना में, पाँच वर्ष में, पाँच Installment में कितना चुकाना होगा। तो इसको हम देखते हैं तो साढ़े तीन सौ यहाँ से पंद्रह पच्चीस कितना आ जाता है, पचहत्तर, माने सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। इसको तोड़ना नहीं है, देखिए हमको कितना देना है। आप अढ़ाई परसेंट का वैल्यू जानते हैं कितना होता है, एक बट्टा चालीस। आप मेरा परसेंटेज वीडियो देखिए, यहाँ पर हमने सारा परसेंटेज को कैसे कन्वर्ट करके बताया है, कैसे बच्चों को याद करवाया है, आपको यहाँ से समझ आ जाएगा। तो ये इसका कितना गुना है, तीन गुना, तो ये कितना हो जाएगा, तीन बटा चालीस। तो ये तीन बटा चालीस क्या हुआ, ये तीन बटा चालीस आपका इंटरेस्ट हुआ, लेकिन दे कितना है, तो इसको हम क्या करते हैं, जोड़ के लिखते हैं, माने तैंतालीस बटा कितना हो जाएगा, चालीस। आपको ये राशि अगर आप अभी देना नहीं चाहते हैं तो पांचवा किस्त आप जब भुगतान करेंगे तभी इतना राशि लेके जाइए और दे दीजिए और सामान लेके आ जाइए, समझ गए। लेकिन आप चाहते हैं Installment में चुकाना, तो आप समझ लीजिए कि आपका प्रत्येक Installment सौ सौ मान लीजिए, कितना मान लिए, सौ सौ मान लिए प्रत्येक Installment, ठीक है। तो फर्स्ट Installment पर आपको जीरो रुपया चुकाना होगा, सेकेंड Installment पर डेढ़ परसेंट के रेट से एक वर्ष का डेढ़ रुपया, दूसरे पर तीन रुपया, चौथे पर साढ़े चार रुपया और पांचवा पर छः रुपया चुकाना होगा। बात समझ रहे हैं? तो टोटल आपको यहाँ से देखिए, यहाँ से देखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, छः तीन नौ और पाँच एक छः तो पंद्रह, तो कितना हो जाएगा पाँच सौ पंद्रह, पाँच सौ पंद्रह। आपको टोटल जो है Installment अगर सौ सौ का बनता है तो टोटल इंस्टॉल पाँच सौ पंद्रह रुपया हुआ। इसी का वैल्यू क्वेश्चन में दिया है, अभी निकाले हैं, कितना निकाले हैं, तीन सौ पचास गुने तैंतालीस बट्टा कितना, चालीस। तो आपको कितना निकालना है, सौ का वैल्यू। सबसे पहले एक का वैल्यू निकालेंगे तो एक का वैल्यू कितना आ जाएगा, तीन सौ पचास गुने तैंतालीस बट्टा चालीस और इसको पाँच सौ पंद्रह नीचे। सौ का वैल्यू निकालना है तो सौ से दोनों तरफ क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई, यहाँ से काट दीजिए, आंसर आ जाएगा बीस पंचे बीस दूना चालीस, ठीक है। यहाँ से काटेंगे तो कितना आ जाएगा जी, नहीं तो आप यहाँ पर क्या कर लीजिए, डिजिटल सम भी लगा सकते हैं। देखिए सात, नहीं तो इसको छोड़िए, अभी इसको नहीं काटिए, सात पंचे पैंतीस, यहाँ से पाँच और यहाँ से पाँच एक पाँच, पाँच तिया पंद्रह, माने एक सौ तीन आ रहा है। कितना आ रहा है, एक सौ तीन आ रहा है। अगर आप यहाँ से क्या करता है सोल्व करने का प्रयास कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, ऑप्शन देखने दीजिए हमको, ये अप्रॉक्सीमेट आपका आ जाएगा तिहत्तर पॉइंट जीरो सिक्स। आप कैलकुलेशन यहाँ से कीजिएगा, तिहत्तर पॉइंट समथिंग आएगा। ठीक है दोस्त, तो हमने ऐसे ऐसे क्वेश्चन को निपटाया है और बहुत ये अच्छा क्वेश्चन है, ये मेंस लेवल में ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस पर टाइप एक दो क्वेश्चन और बचा है, एक दो टाइप का तो होगा, तो आपको हम नेक्स्ट वीडियो में ये भी कवर करवा देंगे। ठीक है, तो फिर हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इसी Installment को लेकर आएंगे। जो जितने भी सारे मिसलेनियस क्वेश्चन बनेगा और जितने भी सारे Installment के जो क्वेश्चन टाइप छूट गया होगा, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में हम प्रोवाइड करवा देंगे। ठीक है, मिलते हैं आपको फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।